जितना भी पुराना पीरियड क्यों ना होल्ड करके रखा है, सारी चीज का प्रॉब्लम का सोल्यूशन ये ड्रिंक है। तो इतना बेहतरीन आप लोगों को रिजल्ट मिलेगा without any medicine.
Hey guys, अस्सलाम वालेकुम एंड welcome और welcome back to my channel. तो आज का वीडियो तो आप लोगों को पता चल ही गया है थंबनेल और टाइटल से। जैसे कि मैंने पहले बोला था, जैसे जब मैंने अपना pcod स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर किया था, अपना जर्नी शेयर किया था, तो नेक्स्ट ब्लॉग मेरा, नेक्स्ट वीडियो मेरा pcod diet के लिए ही होगा। तो यस गाइस, तो उससे पहले डाइट शुरू करने से पहले कुछ चीज़, कुछ इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देना चाहती हूँ, तो आप लोग अच्छे से सुनिए। स्किप किए वीडियो अगर देखोगे तो कुछ समझ में नहीं आएगा, तो आप लोगों का हेल्प भी नहीं हो पाएगा। तो विदाउट स्किप किए अच्छे से वीडियो को सुनो, देखो, ताकि आप लोगों को हेल्प हो सके। तो जैसे कि pcod, pcod एक हार्मोनल प्रॉब्लम है एंड जि, जिसको भी है, बहुत सारा गर्ल्स को ऐसा होता है कि एक साल दो साल हो गया पीरियड नहीं हो रहा है, सिक्स मंथ हो गया है, एक दो महीने गैप गैप के भी होता है, बहुत सारा ऐसा मसला होता है। तो जो मैं डाइट प्लान शेयर कर रही हूँ और जो ड्रिंक मैं आप लोगों को मॉर्निंग एंड नाइट में जो सारी चीज़ रिकमेंड करूँगी, जो दिखाऊंगी, जो दूंगी, वो सारी चीज़ को अच्छे से फॉलो करना है। इंशाअल्लाह आप लोगों का जितना भी पुराना पीरियड आप लोगों का अभी होल्ड करके है, नहीं हो रहा है, वो सारे चीज़ मसले ख़त्म हो जाएंगे, पीरियड भी अच्छे से होगा। और pcod की वजह से स्किन ब्लैक हो जाता है, पिगमेंटेशन बहुत होता है, हेयर फॉल भी बहुत होता है, तो स्किन भी अच्छा होगा एंड हेयर का भी प्रॉब्लम सॉल्व होगा। और जिसका मतलब ऐसे कुछ खाए पिए भी ना, बहुत pcod जब रहता है तो बहुत मोटे हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा फैट हो जाता है, तो आप लोगों को वेट लॉस में भी बहुत हेल्प करेगा। आप लोग अगर एक महीना इसको, तो वैसे जिन लोगों का बहुत पुराना pcod सिक्स मंथ आप लोग फॉलो करो, और जिन लोगों का मतलब वैसे सिक्स मंथ मतलब वन वन ईयर सिक्स मंथ पता चला, वो लोग थ्री मंथ भी फॉलो करेंगे तो उन लोगों को रिजल्ट दिखने मिलेगा। सिक्स मंथ में इसीलिए बोल रही हूँ क्योंकि पूरी तरीके से जड़ से इस चीज़ को ख़त्म करना है, राइट। ऐसा नहीं है कि सिक्स मंथ में मेरा तो पीरियड ठीक हो गया, मैं तो पतली हो गई हूँ, स्किन भी अच्छा हो गया है, अब क्या है, फिर से अगर वही बैक टू आप जैसा आप जिंदगी जी रहे थे, जैसा आपका लाइफ था, वैसे में जाओगे तो फिर से pcod बैक करेगा। क्योंकि pcod को ख़त्म करने का एक ही उपाय है, अच्छा हेल्दी लाइफस्टाइल, दैट्स इट. कोई मेडिसिन नहीं चाहिए होगा। आप लोग के डाइट प्लान को अगर फॉलो करोगे और हेल्दी लाइफस्टाइल को अपना मेंटेन रखोगे तो थाउजेंड परसेंट वारंटी आप लोग खुद आप लोगों को पता चल जाएगा।
PCOD का फिर प्रॉब्लम ही नहीं होगा और बहुत ही हैप्पी हैप्पी अपने ज़िंदगी को जी सकोगे। एंड जिन लोगों का प्रेग्नेंट नहीं हो पाते हैं, बहुत सारा प्रॉब्लम होता है जिन आप ही भाभी लोगों का, तो उन लोगों का भी बहुत सारा गलती होता है बिकॉज शादी के बाद वो लोग अपने आप को टाइम नहीं दे पाते हैं। तो आप लोगों को मैं एक ही चीज़ बोलूँगी, अगर आप लोग वीडियो देख रहे हो कोई भी, आप लोग पहले अपने आप को टाइम दीजिए। अपने आप को प्यार करोगे, अपने आप को ठीक रखोगे, तब ना फैमिली को प्यार कर पाओगे या फिर उन लोगों का टेक केयर कर पाओगे। तो आप अपना लाइफस्टाइल को भी ठीक रखें और अगर पीरियड नहीं हो रहा है तो ये डाइट प्लान को फॉलो करें, इंशाल्लाह पीरियड भी होगा, प्रेगनेंसी में भी बहुत सारा हेल्प मिलेगी। बाकी तो इंशाल्लाह अल्लाह के हाथ में है, सब कुछ खैरियत से हो जाएगी। तो चलो शुरू करते हैं वीडियो। उससे पहले एक चीज़, व्हाइट वाला कोई भी चीज़ नहीं लेना है, जैसे कि राइस हो गया है, ब्रेड, वाइट ब्रेड हो गया, शुगर हो गया, दही, दूध, ये सारे चीज़ को आपको एकदम से आपके लाइफ से कट डाउन करना है, नहीं लेना है, मैदा नहीं लेना है, बाहर का कुछ भी जंक नहीं खाना है, अच्छे से सोना है, आठ घंटे का नींद चाहिए, बॉडी में बहुत सारा पानी, दो तीन चार लीटर पानी पीना है ताकि डिटॉक्स हो बॉडी से अच्छे से, हर एक गंदगी बॉडी से निकल जाए, फ्लश आउट हो जाए और अच्छे से, एकदम अच्छे से, एकदम अपने आप को प्रॉमिस करके ये डाइट प्लान को शुरू करना है और डाइट को मेंटेन भी करना है। ऐसा नहीं है कि बीच बीच में चीट कर लो, चीट करोगे तो आपका फिर से वही सारी चीज़ आपको फिर से दिखना, आपको वैसा रिजल्ट नहीं मिलेगा। सो, कुछ नहीं, PCOD का जो भी प्रॉब्लम है, ऐसा कुछ वो प्रॉब्लम नहीं है कि ठीक नहीं हो सकते, ठीक तो सारे चीज़ हो जाते हैं, सारे प्रॉब्लम का सोल्यूशन होता है, बस हम लोग को पता नहीं होता है कि राइट अमाउंट में क्या खाना चाहिए, कौन सा चीज़ खाना चाहिए, कौन सा चीज़ नहीं खाना चाहिए। ये गाइड करने के लिए समटाइम्स कोई मिलता नहीं है, अगर कोई मिलेगा तो पैसा का भी बात है। तो ये वीडियो तो पूरा पूरी फ्री है, तो ये वीडियो को अच्छे से देखो और लुत्फ उठाओ और इस डाइट प्लान को फॉलो करो एंड आप लोगों को PCOD भी ठीक हो जाएगा। तो चलो शुरू करते हैं वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले क्या करना है, सब्सक्राइब करें। कौन सब्सक्राइब करेगा बताओ जरा। सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो और अपने बहन को भी थोड़ा प्यार दो। देखो दुपट्टा भी गिर जा रहा है, <laughs> मैंने ना पिन नहीं लगाया इसीलिए। तो एनीवे, तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले जाना पड़ेगा मेरे किचन में, तो चलो चलते हैं।
हे गाइस, गुड मॉर्निंग। तो सुबह सुबह हम लोग डिटॉक्स जूस पियेंगे। PCOD के लिए बेस्ट डिटॉक्स जूस है। इससे आपके बहुत अच्छे से डिटॉक्स तो करेगा ही, और इसको बोलता है एसगर्ड और पेठा। तो इजीली मार्केट में अवेलेबल है, आपको आराम से मिल जाएगा। इसको कट करना है और मिक्सर ग्राइंडर में पानी आधा कप या फिर एक कप जैसा आपका क्वांटिटी रहेगा उस हिसाब से देख के इसको जूस निकालना है। अगर जूसर है तो बहुत अच्छी बात है, मेरे पास जूसर नहीं है, मिक्सर ग्राइंडर है, तो मैंने ऐसे करके ही जूस निकाला है, तो ये बहुत कोई को हेल्प मिल जाएगा, तो मैंने दिखा दिया है। तो जूस को हम लोगों को खाली पेट में सुबह सुबह ही पीना है, हर रोज़ पीना है। इससे आपके बहुत अच्छे से डिटॉक्स करेगा, आपके पेट में जो भी गंदगी है, पहले से भी जो भी है, वो सारे चीज़ को अच्छे से फ्लैश करेगा। और दिन भर में 3 से 4 लीटर पानी पीना है ताकि अच्छे से डिटॉक्स हो जाए। तो सुबह ये पीने के बाद 1 घंटा बाद हम लोग ब्रेकफास्ट करेंगे। तो उससे पहले मैं ड्राई फ्रूट लूँगी, क्योंकि मैं सुबह उठते ही डिटॉक्स वाटर और ड्राई फ्रूट के बाद पीने आई मीन खाने पीने के बाद मैं जाती हूँ जिम। और जो जिम नहीं जा रहे हैं वो 1 घंटा बाद अपना ब्रेकफास्ट कर सकते हैं, पर मैं ड्राई फ्रूट लूँगी ताकि मैं जिम में थोड़ा सा एनर्जी मिल जाए। तो मैं जिम आ गई हूँ। एंड वेरी इंपॉर्टेंट, PCOD के लिए इतना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है वर्कआउट करना, चाहे योगा करो या फिर कोर्स फिट करो या फिर अब जुम्बा करो या फिर जिम करो, व्हाटएवर कुछ भी करो, आधा घंटा से लेके 1 घंटा भी आप वॉक करोगे वो भी आपके लिए बहुत ही अच्छा है। इससे PCOD के लिए बहुत ही सही होता है। आपका जो फ्लोर रहता है पीरियड का बहुत स्मूथली होता है, बॉडी का जो टेक्सचर आपका जो एकदम ख़राब हो जाता है उसको टोन डाउन करता है। एंड येस, आपका स्किन, आपका हेयर, आपका सब कुछ बहुत अच्छा रहता है। बॉडी में भी बहुत अच्छे डिटॉक्स भी करता है। वर्कआउट करने से एक नेचुरल ग्लो भी आता है स्किन में, क्योंकि आपका बहुत अच्छे से वर्कआउट करने से बहुत अच्छे से पसीना होता है, तो जो भी आपका गंदगी रहता है वो सारी चीज़ निकल जाता है। तो yes, workout is very important. तो आप लोग भी वर्कआउट करें, जिम में, घर में, कहीं पे भी, पर करें ज़रूर। उसके बाद मैं घर आ गई हूँ, अब मैं बनाऊँगी ब्रेकफास्ट। तो ब्रेकफास्ट में यूजुअली मैं बहुत ही अच्छे से करती हूँ और ब्रेकफास्ट हमेशा अच्छे से ही करना चाहिए। तो सात, छः और सात के बीच में आप ब्रेकफास्ट कर लो तो बहुत अच्छी बात है, या फिर मैक्स टू मैक्स 8 बजे तक। तो आज मैं बना रही हूँ क्या, उपमा। यस गाइस, उपमा मुझे बहुत पसंद है। मैं उपमा भी बनाती हूँ, रेड पोहा भी बनाती हूँ, चीला भी बनाती हूँ, ओट्स, ओट्स का रोटी भी बनाती हूँ, कभी-कभी दलिया भी ले लेती हूँ। ये सारे ऑप्शनल है, आप लोग कुछ भी ले सकते हो। पर आप लोग ना आ, पोहा का जो वाइट वाला जो पोहा आता है वो आप लोग नहीं लोगे, रेड पोहा लोगे, वो अमेज़न में मिल जाता है, तो आप इजीली आपको ले सकते हो। सारे सब्ज़ी को कट करके मैंने पोहा बना लिया है और आपको नट्स भी डालना है, बहुत ही अच्छा है हेल्थ के लिए, आप इजीली खा सकते हो। और थोड़ा सा कोरिएंडर डाल ले रहे ताकि टेस्ट भी अच्छा रहे। और बट इस गैस को ऑफ करने के बाद कोरिएंडर और धनिया पत्ता, आप लोग ब्राउन ब्रेड ऑमलेट ले सकते हो और चाय ले सकते हो आप लोग विदाउट शुगर। तो यम्मी सब ब्रेकफास्ट रेडी हो गया है। 7 से 8 के बीच में ब्रेकफास्ट डन। उसके बाद 11 बजे हम लोग कोई भी सीजनेबल फ्रूट लेंगे। मैंने चेरी दिखा दिया, गुआवा दिखा दिया, और अगर कुछ भी लेना है तो ले सकते हैं। और हम लोग लंच करेंगे पाइनएप्पल।
तो लंच एक और दे के दो के बीच में करें। पाइनएप्पल भी ले सकते हो, दो पूरा बड़ा पाइनएप्पल ले लो, या फिर पपीता ले लो, या फिर आप किनुआ ले लो, या फिर दलिया भी ले लो। थोड़ा मतलब ये सारे ऑप्शनल मैं आपको दिखा रही हूँ। ब्लैक चना, कबली चना का चाट ले लो, आप लोग ये सारे चीज़ भी ऑल्टरनेट करके ले सकते हो। और एक ऑप्शन दिखा रही हूँ, वो चलो आप लोगों को मैं दिखाई देती हूँ। तो मैंने प्याज ले लिया, टोमेटो ले लिया है, कैप्सिकम, ग्रीन चिली थोड़ा सा, और थोड़ा सा गार्लिक ले लिया है। ये सारे चीज़ों को अच्छे से मैंने चॉप कर लिया है, देख लिया आप लोगों ने। अब ये दाल को मैं कुक करूँगी। तो मूंग दाल और मसूर दाल को मैं पहले से भिगो के रखा था, एक घंटा ऑलमोस्ट हो गया था। तो ये मैंने भिगो के अभी इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया। ये रहा बाजरा, यस गाइस, तो बाजरा, तो बाजरा और दाल और मिक्स वेजिटेबल, दैट्स इट. और कुछ नहीं करना है आपको, बहुत ही सिंपल है। थोड़ा सा हम लोगों ने ऑयल दे दिया, आप लोग घी भी यूज़ कर सकते हो, और थोड़ा सा पचफोरन दे दिया। अब थोड़ा सा कड़ी पत्ता मैंने दे दिया, आप लोगों के पास फ्रेश होगा, मेरे पास ड्राई था तो मैंने दे दिया। और सब्ज़ी को देख के अच्छे से थोड़ा सा कुक करेंगे, कोई तामझाम नहीं है, कोई मसाला ज़्यादा ऐड भी नहीं करना है, थोड़ा बहुत। और सबसे बड़ा बात है, बहुत ही मतलब इजीली बन जाता है। और मैंने अभी थोड़ा सा नमक और हल्दी डालना है आपको, ये सारी चीज़। अब और कस्तूरी मेथी मैंने थोड़ा सा दिया। नमक अब लोग पिंक सॉल्ट डालोगे, मेरे पास नहीं था तो मैंने अभी वाइट सॉल्ट यूज़ किया है, ठीक है। और दाल भी दे देंगे, दो रकम का दाल, और भी कोई भी दाल अगर आप लोगों को पसंद है तो आप लोग वो दे सकते हो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, बट कम कम। आप लोग फ़िश टिक्का भी ले सकते हो, चिकन टिक्का भी ले सकते हो, बट वो घर पे बना हुआ रहना चाहिए, या फिर बाहर से भी अच्छा कोई जगह से जहाँ पे अच्छे से बनाते हो कबाब, ओके, टिक्का कबाब जो भी हो, ये सारी चीज़ आप ले सकते हो लंच पे। तो अभी हम लोग कुकर में इसको डाल दिया है, तो अभी इसका चलो बन गया है पूरा। <laughs> डालने के बाद पूरा फटाफट रेडी हो जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो इसको देसी घी के साथ मैं सर्व करूँगी। देसी घी लेना बहुत ही अच्छा है, गुड फैट होता है जो हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो ये सर बहुत ही टेस्टी है, यम्मी है, बहुत ही लॉन्ग टाइम फुलफिल करके रखता है। आप इसको डिनर में भी ले सकते हो और लंच में भी ले सकते हो। अगर ब्रेकफास्ट में लेना है तो वो भी ले सकते हो, आपकी मर्ज़ी। और आप लंच पे किनुआ ले सकते हो, राइस का रिप्लेसमेंट किनुआ, मैं तो यही लेती हूँ। फिर आप स्प्राउट ले सकते हो, मूंग दाल का, ग्रीन मूंग दाल का स्प्राउट का सैलेड ले सकते हो। दोपहर में लंच आप ये सारी चीज़ ले सकते हो। लंच हो गया, अब लोग गर्म पानी, नींबू गर्म पानी हम लोग पियेंगे। उसके बाद शाम में, शाम में स्नैक्स में हम लोग क्या लेंगे, हेल्दी मखाना भी ले सकते हैं, या फिर ब्लैक चना को बॉईल करके मुरमुरा के साथ थोड़ा सा हम लोग टेस्ट के अकॉर्डिंग खा सकते हैं। हो गया, अब आ गया है हम लोगों का नाइट का डिनर का बारी। तो चलो हम टिक्का बनाते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिया है बोनलेस फिश।
आप लोग फ़िश के जगह पे मैं आप लोगों को ऑप्शन दे देती हूँ, आप लोग टोफू यूज़ कर सकते हो, आप लोग चिकन यूज़ कर सकते हो, या फिर आप लोग सोया भी यूज़ कर सकते हो। आप लोगों को जिसको जो पसंद है रिप्लेस करके या फिर ऑल्टरनेट करके आप लोगों का जो वेजिटेरियन है वो टोफू यूज़ करें। और ये मैंने चॉप कर किया हुआ थोड़ा वेजिटेबल था, तो कैरेट था, कैप्सिकम थोड़ा था, ऑनियन था, ग्रीन चिली था, टोमेटो था, ये सारी चीज़ था। आप लोगों के पास और भी कुछ होगा तो फिर थोड़ा सा गार्लिक भी डाल दिया, थोड़ा सा नमक भी डाल दिया इसमें। और क्या क्या ऐड कर सकते हो आप लोग, थोड़ा सा पालक भी ऐड कर सकते हो। और ये यहाँ पे मैं फ़िश बना रही हूँ, फ़िश टिक्का, तो फ़िश मसाला मैंने यूज़ किया है और थोड़ा सा एक चम्मच तक बेसन ऊपर से, फिर मैंने ओट्स यूज़ किया है। ओट्स पे इसको हल्का सा रोस्ट करके पाउडर बना लो, फिर अच्छे से एकदम सब चीज़ को मिक्स करना है, सारे मसाला, सारे वे, जो वेजीज जो दिए हैं, आप लोग देख सकते हो कितना क्यूट लग रहा है देखने में, क्यूट नहीं ब्यूटीफुल लग रहा है, रंग बिरंगे ना। उसके बाद अच्छे से थोड़ा सा हाथ में थोड़ा सा ऑयल ले लेंगे, उसके बाद इसका टिक्का बनाएंगे। तो आराम आराम से इसका टिक्का बना लेंगे, चार से पाँच बना लेंगे, बहुत है, पेट आराम से भर जाएगा, आपको कोई क्रेविंग नहीं होगा, या ऐसा नहीं है कि आपको आधा रात में आपको भूख लग जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। चार से पाँच हो गया, अब हम लोग इसका अच्छे से ये करेंगे। पर आप लोग देख लो मैंने कितना ऑयल यूज़ किया है। मैंने इधर थोड़ा सा छोटा जो टीस्पून होता है वो टीस्पून में भी I think एक या फिर हाफ ऐसा मेरे मैंने तो अंदाज़ा में भी डाला, तो आप लोगों ने तो देख लिया। इसको अच्छे से ऑयल को हीट कर लेंगे पहले, ठीक है। उसके बाद हम लोग वन बाय वन टिक्का को डालेंगे। ऑप्शन तो दिखा दिया आप लोगों को, अब आप लोग अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऑल्टरनेट करके डाल सकते हो। और ये रहा हम लोगों का फ़िश टिक्का। तो रात में हम लोग फ़िश टिक्का लेंगे। इस फ़िश टिक्का में हाई प्रोटीन तो होता ही है, और ऊपर से आप लोगों को देखिए, आप लोग देख ही सकते हो कितना कम ऑयल में मैंने ये सारी चीज़ बनाया है। तो डिनर हो गया, साथ के आट के भी पपाया भी ले सकते हो और थोड़ा सा सैलेड भी काट लेना। फिर पम्पकिन का सूप ले सकते हो, चिकन का सूप ले सकते हो, और यम्मी फीलिंग सा आप लोगों का डिनर रेडी हो गया है। कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आराम से ले सकते हो। उसके बाद आ गए हम लोग हमारे नाइट ड्रिंक। ये ड्रिंक लेने से पीसीओडी चाहे कितना भी पुराना हो, कुछ भी हो, आप लोगों को इतना फ़ायदा मिलेगा। तो चलो इसको रेडी करते हैं। और गाइज आप लोगों को शतावरी अमेज़न में मिल जाएगा, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। मैं लिंक दे दूंगी। दो कप पानी को एक कप में करना है, हर रोज़ इसको पीना है और रेडी हो गया। टेस्ट ठीक ठाक है, कुछ समझ में नहीं आएगा। तो रेडी हो गई है मैजिकल ड्रिंक। उसके साथ साथ एक चीज़ और हो गया है, मेरा वीडियो रिकॉर्ड करते करते मेरा जो वॉइस है पता नहीं कहाँ गायब हो गया है, तो मैं फिर इसके ऊपर ही मैं अपना वॉइस ओवर दे रही हूँ। तो आप लोग थोड़ा सा देख लेना। तो येस गाइस, मैं बोलने की कोशिश यही कर रही हूँ कि ये ड्रिंक से हर एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन है। आपका स्किन जो ब्लैक हो जा रहा है PCOD के वजह से, आपके जो हेयर फॉल हो रहा है, आपको जो एनर्जी नहीं मिल रहा है, आपका जो मेटाबॉलिज्म बहुत स्लो हो गया है, वो सारे चीज़ को बूस्ट करेगा। आपको नाइट में अच्छा स्लीप मिलेगा। और कितना भी पुराना पीरियड क्यों ना हो, एक साल, दो साल, पाँच साल आपका ये आ, मतलब पीरियड क्यों ना ना हुआ हो, या फिर PCOD कितना भी पुराना क्यों ना हो, पाँच साल, दो साल, व्हाटएवर, आपको पीरियड भी होगा, रेगुलरली पीरियड होगा, आपका PCOD ठीक होगा, आपको हर एक प्रॉब्लम से सोल्यूशन होगा। और इसमें जो वेट लॉस मिलता है, बहुत अच्छे से वेट लॉस करता है, बहुत अच्छे से डिटॉक्स करता है, आपके जो पेट में जो भी गंदगी है पूरा निकाल देगा आपका, आपको इतना अच्छे से आपको साउंड स्लीप देता है। और एक चीज़ मैंने नोटिस किया है, ये ड्रिंक लेने से ना मैं ना बहुत काम रहती हूँ, मुझे बहुत अच्छा एनर्जी फील होता है। और येस गाइस, इसको एकदम से लेना है कि तीन महीने रेगुलरिटी के साथ लो, फिर देखो आपको क्या फ़ायदा है। जो जो लोग बहुत पुराना PCOD पेशेंट है उन लोगों को मैं बोलूँगी कि सिक्स मंथ डाइट जब फॉलो कर रहे हो तो सिक्स मंथ इसको रेगुलरिटी के साथ लो, स्किप मत करो। ये डाइट जो मैंने सुबह से लेकर रात तक जो आप लोगों के जस लिए जो मैंने बनाया है, जो मैंने फॉलो किया था, वो सारे चीज़ मैंने आप लोगों को अच्छे से मेंशन किया है। तो वो सारे चीज़ को लो, ये ड्रिंक को भी लो। और ये ड्रिंक सच में बहुत ही मैजिकल है, क्योंकि ये ड्रिंक से मेरा PCOD में जो स्किन में जो प्रॉब्लम हुआ था ना, उससे मुझे बहुत हेल्प मिली है। एंड ये ड्रिंक से और एक चीज़ हुआ था, मुझे थोड़ा सा मतलब कॉन्स्टिपेशन का थोड़ा सा मुझे प्रॉब्लम था बीच में, तो ये ड्रिंक से भी मुझे उससे भी बहुत ही फ़ायदा मिला है, क्योंकि मैंने स्किप कुछ नहीं किया था। मैंने हमेशा से एकदम सही एकदम लाइफस्टाइल को मेंटेन रखा, डाइट लिया, ड्रिंक लिया, वर्कआउट किया, सारे चीज़ करने के बाद रिज़ल्ट मुझे क्या मिला कि मेरा PCOD अब है ही नहीं। तो मैंने जब सोनोग्राफी करवाया था उसके बाद, डाइट लेने के बाद, उसके बाद मुझे PCOD नहीं है। अभी मैं बीच-बीच में भी सोनोग्राफी करती हूँ ये देखने के लिए कि PCOD का क्या है नहीं है, क्योंकि ये कुछ अच्छा चीज़ तो है नहीं। तो अल्हम्दुलिल्लाह कुछ नहीं है, एकदम ठीक हूँ। मेरा पीरियड बहुत अच्छा है, मेरा हर एक चीज़ बहुत अच्छा है, आप लोगों के सामने मैं हूँ और मेरा स्किन पहले से बहुत बेटर हो गया है, आप लोगों को भी हो जाएगा। तो इसको रेगुलरिटी के साथ लो, विदाउट स्किप किए हुए डाइट को अच्छे से मेंटेन करो। और आप लोगों को कोई भी क्वेश्चन होगा अगर समझ में नहीं आएगा, कमेंट बॉक्स में आप लोग मुझे पूछ लेना, बट एक्सरसाइज करना मत भूलना। Exercise, workout, diet, healthy lifestyle, अच्छे से सोना, अच्छे से डिटॉक्स करना है, अच्छे से पानी पीना है, ड्राई फ्रूट लेना है, सीजनेबल फ्रूट लेना है और जो जो चीज़ मैंने मना किया है वो सारी चीज़ को आप लोगों को अभी नहीं लेना है और डाइट को एनी हाउ फॉलो करना है। सो, अपना PCOD को ठीक करो, डाइट को मेंटेन रखो और ये एकदम से बाय बाय करो। ऐसा नहीं है कि दो तीन महीना मेंटेन कर लिया उसके बाद फिर से वही आप लोग लाइफस्टाइल को फिर फॉलो करोगे फिर PCOD हो जाएगा। तो ऐसा नहीं करना है, चीट डे नहीं रखना है और कोई भी बाहर का खाना नहीं खाना है। आप लोगों को हेल्प होगा क्योंकि मुझे हुआ है, मुझे हुआ है, आप लोगों को होगा, हर एक लड़की को होगा। तो ये वीडियो ना सबको शेयर करो क्योंकि अभी का डेट में सबको ऑलमोस्ट दस में से आठ को तो PCOD रहता ही है, दस में से पाँच को तो PCOD रहता ही है। तो सबको हेल्प मिल मिल जाएगी, बहुत हेल्प मिलेगा क्योंकि मैंने जो डाइट चार्ट दिया है इतना पावरफुल है, इतना पूरा पैकेज में पूरा मैंने जो दिया है, कोई भी बड़े से बड़े डाइटिशियन हो, डॉक्टर हो, आप मेरे वीडियो जाके दिखाओ तो वो लोग भी बोलेगा कि ये बंदी ने क्या डाइट दिया है, क्योंकि मेरा डाइट बहुत ही पावरफुल है, दावा के साथ मैं बोल रही हूँ। सो येस गाइज, मेरा अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, सबको शेयर करो ताकि सबको हेल्प मिल सके। एक दूसरे को हेल्प करना बहुत पॉजिटिव फीलिंग देता है। एंड येस, हम लड़कियां अगर एक दूसरे को हेल्प करेंगे तो किसी का प्रॉब्लम ही नहीं रहेगा, ये रियलिटी है, कभी सोचना इस बारे में। तो चलो वीडियो को ख़त्म करते हैं। And I am sorry guys कि मेरा वॉइस चला गया था वीडियो का, तो मुझे वॉइस ओवर देना पड़ा, तो आप लोग समझ सकते हो इस प्रॉब्लम को, कभी-कभी ऐसा हो जाता है। नेक्स्ट ब्लॉग में फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़। और PCOD को ठीक करना है। ओके बाय, टेक केयर।